परिचय बच्चों, हम पात्पों के बारे में अनेक बाते सीख चुके हैं. अब हम पात्पों की वृध्धी, विकास, एवं अन्य अनिवारे कत्विधियां करने के लिए आवशक खनिज तत्वों के बारे में सीखेंगे. उपापचय तथा अन्य कत्विधियों हेतु आवशक अधिकांश पूशक तत्वों को पादप मृधा से ग्रहन करता है. मृधा जणों को स्थिर होने तथा वृध्धी करने के लिए स्थान उपलब्ध कराती है. ये जलधारन करती है जिसमें मृधा की पूशक तत्व आयनो में परिवर्तित हो जाते हैं. जिस रूप में पौधे उन्हें उप्योग कर सकते हैं. उधारन के लिए पोटेशियम, पणरंद्रों के खुलने और बंध होने में सहयता करता है. सभी आनिवारे पोशक तत्वों की उपलब्धता के साथ पौधा भलिभाती जीवत बना रह पौधे सकता है. तो इस पूरे मोड्यूल में हम पात्पों हेतू अनिवारे पोशक तत्वों की बारे में सीखेंगे. उध्देश्य इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. पादपों में खनिज अनिवारेताओं को जानना अनिवारे खनिज तत्वों पर चर्चा करना व्रेहत एवं सूक्ष्म पोशक तत्वों की भूमिगा का वड़न करना अनिवारे पोशक तत्वों की अपरियापतता की लक्षणों का वड़न करना सुक्ष्म तत्वों की आविष्दा पर चर्चा करना, तत्वों के अफ्शोशन की क्रियाविधी का वड़न करना, विलेयों के स्थानांत्रण पर विचार व्यक्त करना, नाइट्रोजन के उपापचय का वड़न करना, पातपों की खनिज अनिवारेताओं की अधियन विथी चुकि विश्व की जनसंख्या तेजी से बाड़ रही है इसलिए हमें खादे की मांग पूरी करने के लिए अधिक विश्वसनिय तरीकों की आविशक्ता है जल समवर्थन ऐसा ही एक तरीका है जल समवर्थन वो तकनीक है जिसमें पातपों को मृदा के बिना पोशक विलियनों के घोल में उगाया जाता है जल समवर्थन के लाब पातपों को कही भी उगाया जा सकता है पातपों की वृद्धी नियंतरित रहती है तथा जल और पोशक तत्वों का संडक्षन किया जाता है अनिवारे खनिज तत्व नाइट्रोजन, फासफोरस, पोडेशियम, केल्शियम, मैगनीशियम, सलफर, बोरॉन, क्लोरीन, आईरन, मैगनीज, जिंक, कॉपर, मौलीबडेनम, तथा निकेल अनिवारे खनिज तत्वों में आते हैं अनिवारे ता का माप्दंड किसी तत्व को अनिवारे माना जाता है यदि पादव उस तत्व की अनुपस्तिती में अपना जीवन चक्र पूर्ण ना कर सकता हो उस तत्व को किसी अन्य तत्व से प्रतिस्थापित नहीं किया जा सकता हो वो तत्व पाधप के उपापचय में प्रत्यक्षता सम्मिलित हो अनिवारेता निर्धारण के मापदंड इन तत्वों को दो व्यापक श्रिणियों में बांड़ा जा सकता है ये इस प्रकार हैं व्रिहत पोशक और सूक्ष्म पोशक व्रिहत पोशक वे पोशक जो भारी मात्रा में पोधों के उत्कों में विद्दिमान रहते हैं कुछ व्रिहत पोशक हैं नाइटोजन, पासफोरस, पोटेशियम नाइटोजन, प्रोटीन, क्लोरोफिल और अन्ने एंजाइम्स का एक मुख्य संगटक है जो पोधों के जीवन के लिए अनिवारे होते हैं पोसफोरस बीजंकुरन, प्रोटीन निर्मान और लगभग व्रिधी की सभी अवस्थाओं में और पोधों में उपाप जय के लिए आवशक है पोटेश्यम, शुगर, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन संशलेशन के निर्मान और पोधों की जड़ों और अन्ने भागों में कोशिका विभाजन के लिए आवशक होता है सूख्ष्म पोशक तत्व सूख्ष्म पोशक तत्व पोधों की वृध्धी के लिए अनिवारे ऐसे तत्व होते हैं जिनकी आवशक्ता बहुत ही नियून मात्रा में होती है ये तत्व गौन तत्व भी कहलाते हैं बोरौन, आइरन, क्लोरीन, मैगनीज, मॉलीबडेनम और जिनक सूख्ष्म पोशक तत्व हैं अनिवारे पोशक तत्व अनिवारे तत्वों को चार व्यापक श्रिणियों में बाटा जा सकता है अनिवारे तत्वों को कारबन, आक्सीजन, हाइडोजन और नाइटोजन जैसे जैव अड़ों के घटकों के रूप में माना जा सकता है अनिवारे तत्वों को पातपों में उर्जा संबंधी रासायनिक योगिकों के घटक के रूप में माना जा सकता है उधारन के लिए क्लोरोफिल में मैगनीशियम, अनिवारे तत्व जो एंजाइमों को सक्रिये या उन्हें बाधित करते हैं, उधारन के लिए ZN2+, एलकोहल डिहाइडोजिनेस को क्रियाशील करता है, कुछ अनिवारे तत्व कोशिका के परासरणी विभाव को परिवर्तित कर देते हैं, उधारन के लिए पोटेशियम पनरंदरों के खुलने और बंध होने में एक महदपून भूमी का निभाता है, व्रिहत एवं सूक्ष्म पोशक तत्वों की भूमी का, नाइट्रोचन, इस तत्व की आविशक्ता सर्वधिक मात्रा में होती है, और इसका अफ्श आयन के रूप में होता है, ये विभाज यो तक उतकूं एवं सक्रिय उपापचाई कोशिकाओं के लिए आविशक होती है, ये प्रोटीन हार्मोन, निउकली कमलों इत्यादी के संगटन में सहता करता है, पॉस्फोरस, इसे पौधों के द्वारा फॉसफेट आयनों के और सभी फास्फोराइलेशन क्रियाओं के लिए आवशक है, पॉटेश्यम, इसे पॉटेश्यम आयनों के रूप में अफशोशित किया जाता है, ये पन रंधरों के खुलने और बंधोने में कोशिका विभाजन में महतपून भूमी का निभाता है, व्रिहत एवं सूक्ष्म पोशक तत्वों की भूमिका, केल्शिम, इसे पॉधों के द्वारा केल्शिम आयनों के रूप में अफशोशित किया जाता है, ये कोशिकाओं में जल संचरन को बढ़ाता है, और कोशिका वृध्धी और विभाजन के लिए अनिवाड़े होता है केल्शिम पादप उतक में संचित हो जाने के बाद गती रहीत हो जाता है, जहां वृध्धी हे तू, निरंतर आपूर्ती होती है मैकनीशियम ये क्लोरोफिल अनू का संचनात्म घटक है, और पौधो में कार्बो हाइडरेट, शुगर और वसा के उत्पादन हेतू, एंजाइमों के क्रिया विथी के लिए आवश्यक होता है, ये बीज अंकुरन के लिए अनिवारे होता है, और फल वा क्रीदार फल के न चनात्म घटक होता है, ये बहुत सी सबजियों को स्वाद प्रधान करता है, व्रेहत एवं सूख्ष्म पोशक तत्वों की भूमिगा, लोहा, इसे फैरिकाइनों के रूप में पौधों के द्वारा अफशोशित किया जाता है, ये बहुत सी एंजाइम क्रियाओं के लिए आवशक होता है, और क्लोरोफिल के संशिलेशन के लिए एक उत्प्रेरक का कारे करता है, मैगनीज, ये प्रकाश संशिलेशन, शोसन, तथा नाइट्रोजनी उपापचाय के लिए एंजाइम क्रियाओं के लिए में में पून भूमी का निभाता है, जिंक, ये प्रोटीन संशिलेशन हे तू अनिवारे है, तांबा, ये जड़ों में उपस्तित होता है और नाइट्रोजन उपापचाय में भूमी का निभाता है, ये एंजाइम्स का घटक है, जो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स का अप्रियोग करते हैं, व्रिहत एवं सूक्ष्म पोशक तत्वों की भूमिका, बोरान, ये कोशिका बित्ती के निर्माण, जिल्ली, कारिशीलता के लिए अनिवार है, ये पुश्पन, भलन, कोशिका विभाजन, तदा हार्मोनों के स्थानांत्रण में भूमिका निभाता है, मौलिबडेनम, ये नाइट्रोजन को अमोनिया में अपचाईद करता है, मौलिबडेनम के बिना प्रोटीन संचलेशन अवरुद्ध हो जाता है, और बादप सम्रिधी रुख जाती है, क्लूरीन, ये परासरण में भूमिका निभाता है, जिसमें कोशिकाओं तक जल या विलै का संचलन होता है, अनिवारे तत्वों की अपरियाप्ता के लक्षन जब पादपों में एक या अधिक अनिवारे तत्वों की मात्राएं अपेक्षा से कम हो जाती हैं, तो पादब में कमजोर वृध्धी प्रदशित होती है और विशिष्ट अपरियाप्तता लक्षण उत्पन हो जाते हैं। तत्वों की अपरियाप्तता की कारण पादपों में अकारी की ये परिवर्तन अपरियाप्तता लक्षण कहलाते हैं। महदपून अपरियाप्तता लक्षन निम्न है। कलोरसिस हरित पात्पों की वो असमाने तशा जिसमें तने और पत्तियां विवन हरे या पीले पड़ जाते हैं। ये पीलापन हरे पन हरित कलोरोफिल रंजकों के स्तर में कमी आने के कारण होता है। ये अनेक कारकों से हो सकता है। मैगनीशियम, आईरन या मैगनीश की अपरियाप्तता एक सामाने कारक है। अपरियाप्तता के लक्षन नेक्रोसिस इसमें पत्तियों के उतकों की स्थानी ये मृत्यू हो जाती है। उतकों की म्रित्यू का विस्तार पूरी पत्ति तक हो सकता है। कल्शियम की अपर्याप्तता के परिणाम सो रूप पहले तरून विभज योत की क्षित्रों में उतक म्रित्यू होती है। जो शीकर ही जड़ों के शीर्ष या नई पत्तियों तक फैल जाती है। बौनपन या अवृद्धु पादप वृद्धी इसमें वृद्धी मंद हो जाती है। तना संगनित और छोटा दिखता है। कल्शियम की अपरियाप्तता की वज़ा से वृद्धी अवृद्ध होती है। अंकुरों का मरण कौपर की अपरियाप्तता होने पर कास्थ युक्त या शाकिय पादपों के तनों या शाकों की मृत्यू शीर्ष से आरंब होती है और धीमी या तेजगती से नीचे की ओर पढ़ती है। सूक्ष्मु पोशक तत्वों की आविष्टा पौधों में सूक्ष्मु पोशकों की अनिवारिता की मात्रा में मामूली वृद्धी या कमी के कारण आविष्टा उत्पन होती है। आविष्टा के लक्षणों की पहचान करना कठिन है। विभिनपादप्रजातियों के लिए एक तत्व के आविष्टा स्तर भिन भिन होते हैं। यदि एक तत्व अधिक मात्रा में है, तो ये अन्य तत्व के अधिक रहन को बाधित कर सकती है। उधारन के लिए मैगनीज की अधिक्ता से लाह, मैगनीशियम और केल्शियम की कमी हो सकते हैं तत्वों के अफ्शोषन की क्रिया विधी आइनों की गती को अभी वाह कहते हैं कोशिकाओं के अंदर आयनों की गती को अंतरवाह और पाहर की गती को बहिरवाह कहते हैं खनिज आयनों का अधिकरहन दो चरणों में होता है प्रथम अवस्था में पादप उतक खनिज विलियन में रखे जाते हैं खनीज आयन तेजी से वाहे कोशिकाउं एपोप्लास्ट में जाते हैं। दूथिय वस्था में खनीज आयन आंतरेक स्थान सिमप्लास्ट में मंदगती से जाते हैं। ये एक सक्रिय प्रक्रम है तथा उपाप चई उड़्जा कवपियों किया जाता है। विलियों का स्थानांतरण खनीज लवणों का एक शित्र से दूसरे कशित्र में जाना इस्थानांतरण कहलाता है। जायलम के मात्यम से खनीज लवण पाधप की एक भाग से अन्य medical तक स्थानांतरित होते हैं। बरीदा अनिवारे तत्वों के भंडार के रूप में। तत्व अनेग रासाइनिक रूपों में उपस्तित रहते हैं। तत्व मृधा विलियनों में आएनों के रूप में खुल सकती हैं। वे अविलिय boa růपों में रह सकते हैं, चुंकि तत्व म्रेदा में अपना सोरूप परिवर्तित करते हैं, इसलिए एक गती शील सामय आवस्था उपस्तित रहती है, जो म्रेदा की विभिन दशाओं, जैसे की विभिन आइनों की सांद्रता, पी एच, तथा म्रेदा में वायू उपलब्दता आदी के भी धारण करते हैं, नाइट्रोजन का उपापचाय, नाइट्रोजन चक्र, नाइट्रोजन योगिक, पृत्वी पर समस्त जीवन रूपों के लिए अनिवार है, उधारण के लिए प्रोटीन और नुकलियक अमल, नाइट्रोजन चक्र के निम्न चरण होते हैं, नाइट् और विनाइट्री करण। नाइट्रोजन स्थ्री करण। नाइट्रोजन के अमोनिया या अन्य नाइट्रोजन योगिकों में परिवर्तित होने की प्रक्रिया नाइट्रोजन स्थ्री करण कहलाती है। नाइटोजन चक्र आमोनी करण वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कार्बनिक नाइटोजनी योगिक अब घटित होकर आमोनिया उत्पन्न करते हैं, आमोनी करण कहलाती है। नाइट्री करण नाइट्री करण वह प्रक्रिया है जिसमें अमोनिया पहले नाइट्राइट तथा फिर नाइट्रेट में परिवर्तित होती है। 2NH3 plus 3O2 देता है 2NO2 plus 2H plus 2H2O 2NO2 plus O2 देता है 2NO3 यह प्रक्रिया म्रिदाज जिवानों द्वारा संपन्न की जाती है, जो रसोस स्वापोशी होता है। अमोनिया नाइट्रो सोमनास तथा नाइट्रो कोकस द्वारा नाइट्राइट में अक्सिक्रित होती है। नाइट्राइट, नाइट्रो बैक्टर द्वारा नाइट्रेट में आउक्सिक्रित होता है। नाइट्रेटों का पाधपों द्वारा अप्शोशन कर लिया जाता है और नाइट्रेटों के रूप में अप्चाइद कर दिया जाता है। नाइट्रोजन चक्र विनाइट्री करण ये वो प्रक्रिया है जिसमें नाइट्रेटों का मुक्त नाइट्रोजन में परिवर्थन या अपचयन होता है ये स्यूडो मोनास वा थायो बैसिलस जैसे जीवाणों द्वारा संपन्ने की जाती है जैविक नाइट्रोजन स्थरी करण जैव नाइट्रोजन स्थरी करण वह प्रक्रिया है जिसमें सजीवों द्वारा नाइट्रोजनिस की उपस्थिती में अमोनिया का वायो मंडलिये नाइट्रोजन की रूप में अपचयन किया जाता है नाइटोजन इस्थिरकारक जीवानों सौतंद्र या सहजीवी जीवन यापन कर सकते हैं सौतंद्र जीवी नाइटोजन इस्थिरक हैं एजोटो बैक्टर बैजेरिंग किया जो दोनों वाईविये तथा रोडोस्पाइरिलम अवाईविये हैं क्यानों बैक्टुरिया जैसे की एनाबियेना तथा नौस्टेक सौतंत्र जीवी नाइटोजन इस्थिरक भी हैं। सह जीवी जैविक नाइटोजन स्थरी करण। फलीदार पाधप जीवानु संबंध सह जीवी सहयोग का अच्छा उधारण है। फलीदार पाधपो में मूल ग्रन्थिकाएं होती हैं जिनमें सह जीवी जीवानु राइजूपियम वायूमंडलिये नाइटोजन को अमोनिया में स्थिर करते हैं। ये अमोनिया अनेक जैव अड़ों जैसे की एमिनो अमलों, प्रोटीनों, विटामिनों तथा न्यूकलियक अमलों के लिए उपलब्द कराई जाती है। फ्रेंकिया मृदा में रहने वाला एक स्वतंत्र जीवी जीवानु है, जो बायूमंडलिये नाइटोजन को अस्थिर करता है। ग्रन्तिका निर्माण। जब किसी फलीदार पादप का मूल रोम राइजोबियम के संपर्क में आता है, तो ये जीवानु द्वारा स्रावित रसाइनों के कारण कुंचित या विरूपित हो जाता है। राइजोबिया विरूपित मूल रोम में प्रविष्ट होता है, और मूल रोम के अंदर बहु गुनित होता है। पादप एक संक्रमन धागे द्वारा प्रतिक्रिया करता है, जो उतकों तक जीवानु को ले जाने के लिए अंदर की ओर बढ़ता है। पोशक तत्वों के अफ्शोषन के लिए ग्रंथिकाओं का संपर्क आश्रय दाता के समवहनी उतकों से हो जाता है। मूल ग्रंथिकाओं का निर्मान तथा नाइट्रोजन इस्थरी करण पादप के जीनों और जीवानों के जीनों के नेंतरन में होता है। होने वाली अभिक्रिया निमन है नाइट्रोजन प्लस आठ, इलेक्ट्रोन आठ, हाइड्रोजन आयन प्लस सोला एटीपी देता है, दो एनेच तीन प्लस हाइड्रोजन प्लस सोला एडीपी प्लस सोला पी आई। अमोनिया की नियती इस प्रक्रिया में एक एमिनो अम्न से एमिनो समूह, कीटो अम्न के कीटो समूह पर इस्थानांत्रित होता है। क्या आप जानते हैं? पाथपों की जणे मृदा में तथा जणों के प्रिष्ट पर रहने वाले हजारों जीवाणूं तथा कवकों से घरी रहती हैं। लाभप्रद सुख्ष्म जीवों की पहचान के लिए पाधप अपनी प्रतिरक्षी प्रणाली का उप्योग करते हैं। उधारण के लिए जब पादप राईजोबियम मृता जीवाणों द्वारा स्रावित काईटीन अणों की जांश करता है तो मूल गरंथियां बनने लगती हैं। राईजोबियम जीवाणों को अंदर सहजीवी अंगों में प्रवेश करने और पनपने दिया जाता है और वे पादप के लिए नाइटोजन बनाते हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संशेप में दोहराएं। जल्द संवर्धन वो तकनीक है जिसमें पादपों को मृदा के बिना पोशक विलियनों के घोल में उगाया जाता है। व्रिहत पोशक तत्व और सूक्ष्म पोशक तत्व तत्वों की दूव्यापक श्रिनिया हैं। वे पोशक जो भारी मात्रा में पौधों के उदकों में विद्धिमान रहते हैं। सूक्ष्म पोशक तत्व ऐसे तत्व होते हैं जिनकी आविशक्ता बहुत ही निवन मात्रा में होती है। क्लोरोसिस हरित पादकों की वो आसमाने दशा है जिसमें तने और पत्तियां विफर्ण हरे या पीले पड़ जाते हैं। नेक्रोसिस में पत्तियों के उतकों की स्थानिय म्रित्यू हो जाती है। बॉनापन या वृद्ध पादप वृद्धी में पृद्धी मंध हो जाती है। अमोनी करण, नाइट्री करण, विनाइट्री करण शामिल है। जैव नाइट्रोजन स्थ्री करण वह प्रक्रिया है जिसमें सजीवों द्वारा नाइट्रोजेनिस की उपस्तिती में अमोनिया का वायू मंडलिये नाइट्रोजन के रूप में अपचयन किया जाता है